Hello everyone, Welcome to Study IQ. Study IQ के इस विडियो में हम INX Media Case के बारे में बात करेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि कार्ती चिदंबरम जो पीची दंबरम के बेटे हैं, पीची दंबरम कॉंग्रेस की सरकार में वितमंत्री थे तो कार्ती चिदंबरम को अरेस्ट क्यों किया गया है, तो बहुती सिंपल शब्दों में हम समझने की कोशिश करेंगी ये कहानी स्टार्ट होती है 2006 से, जब कॉंग्रेस की सरकार थी, उस वक्त एक कंपनी बनी थी जिसका नाम है INX Media ये एक टिपिकल मीडिया कंपनी थी, जिसका काम था, मीडिया के लिए कंटेंट बनाना, डिस्टिब्यूट करना, इतियादी इस कंपनी को शुरू किया था, पीटर और इंदरानी मुखर जी ने ये हस्बेंड वाइफ हैं दोनों, और इन पर शीना बोरा मर्डर केस, यानि अपनी ही बेटी के हत्या का आरोप है, शीना बोरा मर्डर केस, तो ये हैं कपल पीटर और इंदरानी मुखर जी, इस कंपनी का बाद में नाम हो गया था 9X Media, लेकिन जब ये पूरा घोटाला स्कैम हुआ था, तो इसका नाम था 9X Media, अब इससे पहले मैं आगे भढ़ू, आपको एक चीज़ समझनी ज़रूरी है, कि अगर कोई भी कंपनी, किसी विदेशी कंपनी से पैसा लेती है, तो वो FDI रूट के थ्रू लेती है, विदेशी पुझी निवेश आता है इसमें FDI और FDI दो तरीके से आता है, एक Automatic Route और एक Approved Route, Approved Route में सरकार का Approval लेना पड़ता है, यानि सरकार की Permission लेनी पड़ती है, और Automatic Route में सरकार की Permission नहीं लेनी पड़ती, तो उस वक्त Foreign Investment Promotion Board था, आज इसको खतम कर दिया गया है, लेकिन उस वक्त होता था Foreign Investment Promotion Board, ये हमारी के सरकार की वो इकाई थी, वो एजेंसी थी, जिसका काम ये था कि Foreign Direct Investment उनको Recommend करे, उनको Approve करे, Automatic Route से, जो नहीं हो सकती उन्हें, यानि Approved Route से उन्हें Approve करे, यहाँ पर ये भी समझना जरूरी है, कि ये Approved Route क्यों होता है, क्यों विदेशी कंपनी कुछ सेक्टर में Directly Invest नही जाए पूरी तरह, तो फिर उसमें Conflict of Interest हो सकता है, हमारा जो देश है, उसमें जो मीडिया है, पूरी विदेशी अगर हो गई, तो फिर वो एजेंडा सेट कर सकती है, तो इसी तरह Defense वाले सेक्टर, मीडिया, जो बहुत समेधन शील सेक्टर है, जो हमारी राश्टिय सु फिबी के पास, Foreign Investment Promotion Board को इन्होंने कहा कि ये पैसा रेज करना चाते हैं तीन कंपनियों से, एक है Dunn Earn, एक है NSRPE और एक है New Vernon Private Equity Limited, इतना ही नहीं, इन्होंने ये भी कहा कि ये downstream जो भी investment रेज करेंगे, उसके बाद ये एक downstream investment भी करना चाते हैं, सबसे पहले मैं आपको ये ब 2 करोड इससे जादा नहीं, इससे पहले हम आगे बढ़ें ये जाना जरूरी है downstream investment क्या होता है, तो माल लिजे एक कोई कंपनी है विदेशी A, और वो किसी भारत की कंपनी में पैसा लगाती है B में, और एक और भारत की कंपनी है C, और B को अगर पैसा मिल जाए, कंपनी A से निवेश मिल जाए, तो B फिर उस निवेश का कुछ हिस्सा C में लगा दे, इसको बोलते है downstream investment, तो एक कंपनी है और INX News, तो INX मीडिया ने ये permission में downstream investment करना चाहती है, ये permission foreign investment promotion board ने उन्हें नहीं दी, foreign investment promotion board ने सिर्फ इतना कहा, आप लगभग 4.62 करोड रुपे विदेशी कंपनियों से equity या stock dilute करके ले सकते हो, share issue करके ले सकते हो, अब इसके बाद देखते हैं क्या होता है, देखिए आपको ये समझना है, जब भी कोई share issue होता है, तो उसकी face value होती है, सिर्फ 10 रुपे, सिर्फ 10 रुपे, हलांकि company का जब नाम attach हो जाता है इसके साथ, तो वो मह सारे दूसरे factor पर निर्भर करता है, अब यहाँ पर permission मिली थी 4.62 करोड की, लेकिन INX media company ने जो पैसा था काफी ज़ादा raise किया, इन्होंने 305 करोड रुपे, विदेशी कंपनियों से raise किया, और इन्होंने जो share था 800 रुपे का issue किया था, खेर 800 रुपे का ये share issue कर सकते थे इसमें कोई problem नहीं है, लेकिन इन्होंने जो पैसा raise किया, वो है 305 करोड, इन्हें permission थी सिर्फ 4.62 करोड की, अब 305 करोड इन्होंने raise कर लिया, उसके बाद इन्होंने क्या किया, जो INX news company थी, INX news उसमें invest कर दिया 26%, जबकि इन्हें इसकी कोई भी permission नहीं थी, इन्हें downstream investment क कि कोई भी permission नहीं मिली थी, foreign investment promotion board से, 2008 में जो हमारा आयकर विभाग है, income tax department, उनको complain हुई कि जो INX company है, वो इस तरह की उन्होंने कानून का उलंगन करा है, उसके बाद income tax department ने foreign investment promotion board से सफाई मांगी, उसके बाद foreign investment promotion board ने INX media को question करना start किया, उन्होंने एक letter लिखा INX media को, कि वो explain करें, कि ये जो irregularity हुई है, अकाउंट्स में, ये किस वज़े से हुई है, जब foreign investment promotion board ने INX media से सफाई मांगी, तो INX media ने सफाई दी, और हलंकी ये बिल्कुल एक open and shut case था, यानि ये इनकी irregularities काफी glaring थी, उसके बाद भी foreign investment promotion board ने इनके खिलाफ कोई action नहीं लिया, यह ये लोग फस गए, यानि कि Peter और इंदरानिल मुखर जी, जब INX जो media company है, वो फस गई, तो उन्होंने क्या किया, कार्ती चिदंबरम को hire किया, कार्ती चिदंबरम उस वक्त एक company के director थे, जिसका नाम है Chess Management Services Limited, तो Chess Management Services Limited की सेमाई लेने के लिए, इन्होंने इस company को hire किया, और वो हमें इस situation से निकाल सकते हैं, इसके बाद देखिए कुछ बहुत interesting होता है, और वो ये कि Foreign Investment Promotion Board, वो ये कहता है INX Media को, कि तुमें काम करो, तुम दुबारा apply करो, जब इन्होंने पहले apply किया था, तो इन्हें 4.62 करोड की permission मिली थी सिरफ, और इन्होंने raise कर लिया था accept हो गया, यानि कि इन्होंने बचने के लिए दुबारा प्रोपोजल भेजा और वो accept हो गया, हलांकि ये retrospective है, यानि इनके खिलाफ action होना चाहिए था, क्योंकि चाहे बाद में हुआ accept, लेकिन पहले इन्होंने कानुन का उलंगन कर दिया था, तो कार्थी चिदंबरम का र पोजिशन का यूज करते हुए, foreign investment promotion board के अधिकारियों को influence किया, और उन्हें ये कहा कि कोई action ना लिया जाए, इसके अलावा उन पे corruption का भी case है, जो INX media company है, वो ये भली भाती जानती थी कि जो कार्थी है, हम उसको directly तो पैसे नहीं दे सकते, तो एक company को hire कर लेते हैं, जिस कि एक company और है, जिसका नाम है Advanced Strategic Consulting Limited, ASCPL, Advanced Strategic Consulting Limited, इस company में भी कार्थी एक indirectly इसको control करते हैं, इसमें directly ये डिरेक्टर नहीं है, तो जो payment हुई, वो invoice जो raise किया गया, वो इस company के नाम पे किया गया, ASCPL, इस company को साड़े 3 करोड रुपे की payment दी गई, INX media के द्वारा, और ये इ management services के through दी गई, क्योंकि chess management services में कार्थी जो हैं चिदंबरम वो directly, director है, यानि वो directly control कर रहे हैं, जबकि ASCPL में वो उनका नाम नहीं है, एक तरह से बेनामी जैसे होता है, तो इसमें उनकी जो identity छुपाने की कोशिश की गई, 2017 मई में जो enforcement directorate है, उन्होंने money laundering का case register किया, कार्थी चिदंबरम के खिलाफ, और एक CBI inquiry बिठा दी गई, कार्थी चिदंबरम के खिलाफ, उसके बाद इनके offices पर raid मारी गई, कई जगा, और जो चिदंबरम का घर है, उनको उसपे भी raid हुई, इनको question किया गया, इनके खिल इनके खिलाफ एक lookout notice जारी हो जाए, मदरास High Court ने notice पे stay लगाया था, लेकिन फिर Supreme Court इसमें बीच में आ गया, और Supreme Court ने इसको reinstate कर दिया था, उसके बाद इन्हें कुछ समय के लिए बाहर जाने की permission Supreme Court ने दी थी, जिससे वो अपनी daughter का admission Cambridge University में करवा पाएं, इन पर अब के cases लगे हैं, जैसे Prevention of Corruption Act के तहत लगा है, 420 जो धारा है, हमारी IPC की उसके तहत लगा है, और भी कई cases अब इन पे चल रहे हैं, और इनका बहार आना आप काफी मुश्किल नजर आ रहा हैं, अब इस पर Congress का क्या reaction है, ये देखते हैं, Congress ये कह रही है कि ये एक बदले की भ हवना से कर रही है, और इने फसाने की कोशिश कर रही है, अभी election आने वाले हैं, राजस्तान में और कई crucial करनाटक में election है, और वैसे भी 2019 में आम चुनाव है, तो ऐसे में इनके खिलाफ एक इस तरह का महौल बनाया जा रहा है, कि जैसे Congress जो है वो अभी भी उस corruption के perception से नही निकल पाई है, जिसमें वो 2014 में लिप थी, दूसरी बात एक और इलजाम लग रहे हैं इन पे कि जो मुखरजी कपल है, क्योंकि इन पे शीना बोरा murder case का आरोप है, और ये बुरी तरह से फसे हुए है, तो बीजेपी इनसे एक deal strike करना चाहरी है, कि उस case से हम तुमें निकल ना उस वक्त थे, तो कार्थी चिदमरम ने जो भी अपनी position का इस्तेमाल किया, वो as a son of P.C. दमरम किया, तो P.C. दमरम को भी इसमें media घेर रही है, in fact कार्थी चिदमरम से ज्यादा जो media में reporting हो रही है, वो P.C. दमरम की हो रही है, तो ये Congress के लिए काफी बड़ा setback होगा considering की crucial elections भी आने वाले हैं, तो एक तरफ आप देख सकते हैं, जहां हमारे गरीब जनता है, जहां उसको खाने को नहीं मिलता, जहां एक तरफ तो वो हैं और दूसरी तरफ हमारे नेता हैं, जो अर्बों, खर्बों, करोडों, कई लाक करोड का जो scam है, वो कर जाते हैं, और इ इसमें case proceed कैसे करता है, तो यह था वीडियो, I hope आपको इस समझ में आया होगा, जाने से पहले मैं आपको याद दिला दू, study IQ के pen drive courses उपलब्ध हैं, इन सारे exams के लिए, अगर आप कोई भी course हमारे खरीदना चाहते हैं, तो study IQ.com पर जाकर ज्यादा जनकारी ले सकते हैं, व वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया.